प्रेंड्स आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए कटहल की बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सब्जी कटहल से तो हम बहुत तरह तरह की सब्जियां बनाते हैं या कोफते बनाते हैं काफी लोगों की फेबरेट भी है लेकिन आज मैं जो कठल के सबजी लेके आई हूँ मात्र ये 10 मिनट में आपकी बनके रेडी हो जाएगी बहुत ही कम समय में और बहुत ही मज़डार ये सबजी बनती है तो जिनके पास समय की बहुत ही कमी है या फिर बहुत ही busy life है तो वो इसके लिए हमें half केजी देखी हमने छोटी वाली कजली है बड़ी वाली नहीं यह मैं छोटी वाली कजली हूँ इसकी टेस्ट इससमजी बहुत बनती है तो इसे हमने देखे काटकर अच्छी तरह से दो लिया मार्केटब्र में तो वैसे काटकर भी मिलती है तो आप लाईए उसके बीच की जो portion होती है, उसे हमने निकाल लिया, छोटे-छोटे pieces में हमने इसे कर लिया है, और अच्छी तरह से धो लिया है, तो चलिए एक बड़ा सा mixing bowl लीजिए, और उसमें हम इतना बड़ा लीजिए, ताकि सारी चीज़े हम अच्छी तरह से मिला सकें, हम अपनी सार कठल को इसमें डाल देंगे, और कठल डालने के बाद अब हमने लिया है, इसमें तीन बड़ी प्याज, क्योंकि इस सब्जी में थोड़ा सा प्याज की मात्रा अथिक होती है, तो इसे भी बारीक काट लिया है, हमने डाल दिया, दो तेज़ पत्ते, एक खड़ा लहसुन, इससे इसका टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है, इसमें देखिए हमने एक चम्म जीरा लिया है, चार पाच, काली मिर्च, लॉंग, एक इलाइची, दाल चीनी, जावित्री और तीन सुखी लाल मिर्च, इन सारे खड़े मसालों को हम इसमें डाल देंगे, एक बड़ी चम्मच हमने लहसुनद्र का पेस्ट लिया है, अब अब इसमें दो बड़े टमाटर को काट कर इस तरह से आप बारी बारी काट लीजिए और इसमें डाल दीजिए, क्योंकि टमाटर से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, एक चम्मच हम हल्दी पाउ पाउडर, आधी चम्मच काली मीर्च पाउडर, एक बड़ी चम्मच लाल मीर्च पाउडर, तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, और एक चम्मच मैं इसमें कश्मीरी लाल मीर्च डाल रही हूँ, यह तीखी नहीं होती है, कलर के लिए होती है, और एक बड़ी चमच इसमें हम डालेंगे गरब मसाला स्वाद अनुसार आप नमक एड़ कीजिए और फ्रेंड्स इसे बहुत ही क्विक इसलिए बना सकते हैं क्योंकि सारी इंग्रेडियंट्स जो है इस तरह से अगर आप डालकर बनाते तो इस सब्जी का टेस्ट कई गुना ब पूरी चीज़े अच्छी तरह से पूरे मसाले में प्याज टमाटर सब अच्छी तरह से निक्स कीजिए और इससे पहले भी कठल की सबगी में डाल चुकी हूँ उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी जरूर जाकर देखिए गा और जिन्हों ने अभी तक जरूँ ट्राई कीजिए, तो चलिए आज मैं इसे कुकर में बना रही हूँ, क्योंकि कुकर में जल्दी बनाना है, तो कुकर में बनाएंगे, तो सारी mix चीज़े हैं हम अब कुकर में डाल देंगे, वैसे आप इसे पतीले में भी बना सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा सा सम लगेगा लंबा to quick अगर बनाना चाहते हैं तो हम तुकर में डालेंगे और बस इसे हम पानिन ढालेंगे अगर किय Laura इसमें प्यास टमार्ड सब अपना पानी छोड़ेंगा बढ़ों के एक सीटी हम हाई फलेंप लेंगे और उसके बादiona Fin सब्सक्राइब भी जल्दी से कर लीजे तो इस तरह की यम्मी रेसिपीज अगर आप और भी देखना चाते हैं तो हमारे चैनल पर जाएए बहुत अच्छी अच्छी वेज, नॉन वेज, सारी रेसिपीज आपको उस पर मिलेंगी बहुत सारी रेसिपीज ऐसी हैं जो हेल्दी भी हैं और क्विक बन भी जाती हैं तो फ्रेंट्स कैसी लगी आपको हमारी ये कठल की सबजी जरूर ट्राइ कीजिए और कमेंट्स में बताइए कैसी लगी